हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? तो आज की मेरी वीडियो है मूंग दाल का हलवा। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं, मूंग दाल का हलवा। तो मूंग दाल हलवा बनाने के लिए लिया है मैंने एक कटोरी मूंग दाल। इसे हम अच्छे से धो लेंगे। आपको इसे अच्छे से रगड़ रगड़ कर धोना है ताकि ये अच्छे से साफ़ हो जाए। तो देखिए मैं इसे अच्छे से, मैंने इसे अच्छे से दो तीन बार धो लिया है। अच्छा, ये मूंग दाल का हलवा बनाने के लिए आपको ना मूंग दाल भिगोने की ज़रूरत है, ना इसे कुछ भी करने की ज़रूरत है। बस हम इसे धोएंगे अच्छे से और अब हम इसे अच्छे से रोस्ट करेंगे। तो मेरी ये दाल अच्छे से धुल चुकी है। अब हम इसे करेंगे रोस्ट। इसका पानी थोड़ा सुखा के हम इसे रोस्ट करेंगे। हमें इसे अच्छे से सुखाना है, इस पर एकदम क्रंची करना है इसे। और लो फ्लेम पे चलाते हुए हम बढ़िया से इस दाल को भूनेंगे। बस हमें इसे अच्छे से भूनना है, जब तक इसकी सौंधी सौंधी खुशबू ना आ जाए इसे हमें भूनते रहना है। और आप गैस की फ्लेम लो ही रखिएगा इसे, ताकि ये जल ना जाए। अच्छा, सर्दियाँ होते ही हमारे यहाँ पे मेन्यू में ये एक चीज़ पक्का ऐड हो जाती है, मूंग दाल का हलवा। और शादियों में तो मूंग दाल के हलवे के बिना शादी बेकार ही है। कोई कोई लोग तो शादियों में मूंग दाल का हलवा ही खाने जाते हैं। तो दिल्ली में ये बहुत फेमस है मूंग दाल का हलवा। तो इसका सुनहरा कलर अब आने लगा है, तो इसका मतलब हमारी दाल अब एकदम रोस्ट हो चुकी है। इस दाल को ठंडा होने के बाद हम पीस लेंगे। सो अब हम एक कढ़ाई में लेंगे दो चम्मच देसी घी। इसे थोड़ा हम पिघलने के लिए देंगे। तो अब ये पिघल गया था, हम अब इसमें थोड़े से ड्राई फ्रूट्स डालेंगे और इन्हें अच्छे से थोड़ा रोस्ट करेंगे। देखिए, इन्हें रोस्ट करने के बाद हम इसे थोड़ा निकाल लेंगे। तो इन्हें अच्छे से रोस्ट करने के बाद हम इन्हें निकाल लेंगे। देखिए, तो ये बादाम हमारे अच्छे से रोस्ट हो गए हैं, इन्हें अलग रख लेंगे। तो उसी घी में हम डालेंगे दाल का पाउडर। जो हमने मूंग दाल रोस्ट करके रखी थी उसे हमें मिक्सी में पीस लेना है और उसका ये पाउडर तैयार हो जाएगा। तो अब इस पाउडर को अच्छे से हम चलाएंगे। जब तक इसमें से सौंधी सौंधी खुशबू ना आने लग जाए तब तक हमें इसे भूनना है। बात करते करते हमारा दाल का पाउडर भी तैयार हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे एक कटोरी चीनी और अब हम इसे थोड़ा मिक्स करेंगे। इसे मिक्स करने के बाद ही हम इसमें डालेंगे, इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे एक कटोरी दूध। हाँ, आपने कभी दूध वाला हलवा खाया है? ये दूध डाल के देखिएगा आप, मूंग दाल का हलवा बहुत ही टेस्टी बनता है। तो इसे अच्छे से चलाते रहिए जब तक ये मूंग दाल का पाउडर दूध को सोख ना ले। तो ऐसे ही हम इसे अच्छे से चलाते रहेंगे। धीमी आंच पर हम इसे करेंगे। आप, आपको आंच बढ़ानी नहीं है, तो धीमी आंच पर हम इसे भूनते रहेंगे। तो देखिए हमारा हलवा दूध को सोख रहा है। बस ऐसे ही इसे चलाते रहिएगा।
तो दूध डालने से हमारा हलवा एकदम रिच बनेगा, बिल्कुल हलवाई स्टाइल। आप इसमें पानी डाल के भी बना सकते हैं, पर आप दूध डाल के बना के देखिएगा अगर आपको हलवाई जैसा एकदम मूंग दाल का हलवा खाना है। तो देखिए पूरा दूध हमारा एब्जॉर्ब हो गया है, मूंग दाल के पाउडर ने पूरा एब्जॉर्ब कर लिया है। तो देखिए इसका कितना प्यारा रंग आया है। अब इसमें हम डालेंगे चार इलायची, एकदम फ्रेश इलायची मैंने कूट के डाली है और इसमें मैंने डाले हैं थोड़े से ड्राई फ्रूट्स। अब इसे पूरा मिक्स कर लेंगे। तो देखिए हमारा ये दानेदार मूंग दाल का हलवा बनकर तैयार है। तो हमारा दानेदार moongdaalka halwa बनकर तैयार हो चुका है। तो चलिए अब हम इसे गार्निशिंग करेंगे। तो देखिए हमारा moongdaalka halwa एकदम रेडी है। कैसी लगी मेरी ये रेसिपी? मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी में।